कल गुरुवार को भारतीय रिजर्व बैंक की फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट FSR report जारी हुई। रिपोर्ट में मुख्य रूप से तीन बड़ी बातें कही गई। पहली, fintech industry से जुड़ी, दूसरी, बैंकों की आर्थिक स्थिति से जुड़ी और तीसरी, स्टैगफ्लेशन यानी कि महंगाई के बीच मंदी का इशारा। इन तीनों पर हम एक एक करके चर्चा करते हैं। पहली बात फिनटेक की। रिपोर्ट में बेहतर वित्तीय सेवाओं के लिए fintech industry को ज़रूरी बताया गया। रिपोर्ट में कहा गया कि 2020 के दौरान भारत की fintech industry 50 से 60 अरब डॉलर की थी और 2025 तक ये 150 अरब डॉलर की हो जाएगी। दुनिया भर में fintech industry की सबसे ज़्यादा ग्रोथ भारत में हुई है, ये भी इस रिपोर्ट में कहा गया। लेकिन इस ग्रोथ के साथ साथ इस ग्रोथ की रोशनी में ही इसमें कुछ जोखिम भी बताए गए। सर, जोखिम क्या है सर?
एफएसआर की रिपोर्ट, रिजर्व बैंक की रिपोर्ट हमें हमने fintech industry को लेकर, फिनटेक का अर्थ यह है कि जहां टेक्नोलॉजी और फाइनेंशियल सर्विसेज एक दूसरे से मिल जाती हैं, अपने मोबाइल से लोन ले सकते हैं, भुगतान कर सकते हैं, पेमेंट कर सकते हैं, बीमा खरीद सकते हैं। ये भारत का सबसे उभरता हुआ सेक्टर है। इसमें पिछले तीन चार सालों में तेज ग्रोथ दिखाई दी है, काफ़ी स्टार्टअप आए हैं और काफ़ी निवेश हुआ है। रिजर्व बैंक की जो टिप्पणी आई, जिस पर हम अभी आगे चर्चा करेंगे या बताएंगे, उसे इस संदर्भ में देखना जरूरी है कि पिछले दो महीने के अंदर रिजर्व बैंक ने भारत की fintech industry के लिए कानूनों को अचानक बड़ा सख्त कर दिया। हमने मनी सेंट्रल में पैकेज पर इस पर विस्तार से चर्चा भी की थी कि कैसे fintech industry को, जो टेक्नोलॉजी और और फाइनेंशियल सर्विसेज की इंडस्ट्री है, इन्हें तमाम तरीके के रेगुलेशन में जोड़ा जा रहा है।
स्पेशल रिपोर्ट की थी।
आपको याद होगा कि पेटीएम पर इसी तरह से इसी वजह से सख्ती की गई थी, एचडीएफसी बैंक पर इसी वजह से सख्ती की गई थी। रिजर्व बैंक की रिपोर्ट दो महत्वपूर्ण बातें कहती है फिनटेक के बारे में। पहली बात तो ये कहती है कि ट्रांस यूनियन सिबिल की रिपोर्ट के आधार पर एफएसआर में ये कोट किया गया है कि भारत की fintech industry में अपराधों की और गलत तरीके से काम करने के वित्तीय वित्तीय घटनाएं भारत में हाउसिंग फाइनेंस कंपनी और एनबी एनबीएफसी से कहीं ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा हैं।
बिल्कुल।
यानी फ्रॉड, डिजिटल लेंडिंग, गलत ढंग से से लोन लेना, गलत ढंग से लोन की वसूली करना fintech industry में सबसे ज़्यादा देखा जा रहा है। रिजर्व बैंक ने अपनी इस रिपोर्ट में साफ साफ कहा और इसलिए कहा है कि fintech fintech industry एक किस्म से भारत की फाइनेंशियल स्ट्रक्चर के लिए रिस्क बन सकती है, इसे प्रॉपरली रेगुलेट नहीं किया गया। और ये बात उस बात को का समर्थन करती है करती है उसे सपोर्ट करती है। और शायद यही वजह है कि रिजर्व बैंक इतनी सख्ती फिनटेक कंपनियों पर कर रहा है। हाल में आईएमएफ ने भी अपनी एक रिपोर्ट में फिनटेक को इकोनॉमिक सिक्योरिटी के लिए चैलेंज बताया था। दूसरी चीज इसमें जो बात रिजर्व बैंक ने इसे सब इस पूरे तर्क को या इस ऑब्जर्वेशन को सपोर्ट करने के लिए कही है, उसमें उन्होंने कहा है कि जो बिग टेक कंपनियां हैं वो फिनेंशियल डोमेन में आ रही हैं, पेमेंट सर्विसेज को लेकर, डिफरेंट तरीके के फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स को लेकर। इन बिग टेक कंपनियों के साथ जो डेटा शेयर हो रहा है, इनके साथ जो बैंकिंग सिस्टम्स की सिस्टम्स की सिनर्जी बन रही है, इसमें सुरक्षा के गंभीर सवाल हैं, खासतौर से वित्तीय सुरक्षा के और उन लोगों की सुरक्षा के जो इन इनसे आ, इन, जो इन, जो इनके जरिए ऑपरेट करते हैं। तो यानी अगर आप यहाँ से पॉलिसी इंडिकेटर लेना चाहें ना शुभम, इस हिस्से से एफएसआर के, कि रिजर्व बैंक ने केंद्र सरकार को और रिजर्व बैंक दोनों इस बात से मुतमईन है कि फिनटेक भारत के लिए ज़रूरी है, लेकिन फिनटेक को ऐसे ऐसे मशरूम करने नहीं दिया जाएगा। क्रिप्टो करेंसी वाले सबक सीखते हुए भारत का आ, के नियामक फिनटेक कंपनियों पर गहरी सख्ती करेंगे और उनके हर काम की, छोटी छोटी चीज़ों की, उनके नेटवर्क की, उनके डेटा की, उनके ट्रांजैक्शन की पड़ताल करेंगे। और इसका असर हमें शेयर बाजार में, स्टार्टअप की दुनिया में फिनटेक कंपनियों पर दिखाई देगा, जो अभी तक पार्शियली अनरेगुलेटेड रेगुलेशन से बाहर की की ग्रोथ देख रही थी।
रेगुलेटेड है।
ये बात पहला हिस्सा है एफएसआर की रिपोर्ट का।
बिल्कुल, एफएसआर की ही रिपोर्ट में जो दूसरी बड़ी टिप्पणी की गई, जो बड़ी बात कही गई, वो बैंकों को लेकर के गई। बैंकों पर के जो ग्रॉस एनपीए हैं वो छः फीसद से नीचे आ गए, छः साल के निचले स्तर पर आ गए हैं बैंकों के एनपीए मार्च में। साथ ही ये भी कहा गया कि बिना नई पूंजी डाले अर्थव्यवस्था के झटके झेलने के लिए बैंकिंग सिस्टम तैयार है। सर, यहाँ भी कुछ रिस्क बताए गए हैं?
हाँ, ये एक अच्छी खबर है क्योंकि आ, मंदी के बाद, रिकवरी के बाद भारत के बैंकों के एनपीएज में में तेज गिरावट आई और ये राहत की बात है। और ये जो बात रिजर्व बैंक ने कही ना शुभम की बगैर नई पूंजी डाले डाले भारत के बैंक इकोनॉमिक शॉक को झेल सकते हैं, ये एक किस्म का म्यूजिक है जो वित्त मंत्री के कानों में जा रहा होगा, क्योंकि आप रिजर्व बैंक एक किस्म से गारंटी दे रहा है कि अब सरकारी बैंकों में ज़्यादा पूंजी की ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप पर स्थिर हो गए।
नहीं है,
हमें याद होगा कि सरकार आ, सरकारी बैंकों के निजीकरण की तैयारी चल रही है, उनके प्राइवेटाइजेशन की तैयारी चल रही है और अगर उनकी सेहत अच्छी है तो ये रिजर्व सरकार के लिए निजीकरण निजीकरण के आगे के लिए आगे बढ़ रही सरकार के लिए अच्छी खबर है, क्योंकि वो इस समय इन्हें बेहतर ढंग से से विनिवेश करने के लिए ग्राहक ढूंढ सकती है।
अच्छी खबर है
तो ये पहली बात है। दूसरी बात, लेकिन रिजर्व बैंक ने इस, अपनी इस रिपोर्ट में यह भी कहा है कि अगले साल मतलब सितंबर 2022 तक, अभी से लेकर सितंबर 2022 तक और अगले साल मार्च तक भारत में ग्रॉस एनपीए साढ़े नौ परसेंट भी हो सकते हैं बढ़कर।
बिल्कुल,
और जो प्रोजेक्शन है ये चिंताजनक है। प्रोजेक्शन कहां से निकल रहा है? ये प्रोजेक्शन या ये संभावना या आकलन एफएसआर में इस बात से निकल रहा है कि छोटे और मझोले उद्योगों को जो लोन दिए गए हैं वो सबसे बड़ी फॉल्ट लाइन है, ये सबसे बड़ा स्ट्रेस पॉइंट है। वो स्ट्रेस पॉइंट इसलिए है क्योंकि कोविड वाली मंदी के दौरान बहुत बड़ी संख्या में छोटे उद्योगों ने अपने लोन लोन्स को रिस्ट्रक्चर कराया था और उनका भुगतान कराया था। अब अर्थव्यवस्था ढलान में है, मंदी की परिस्थिति में जा रही है, भारतीय अर्थव्यवस्था में स्टैगफ्लेशन के खतरे दिखाई दे रहे हैं। इसका असर इन कंपनियों की की कर्ज देनदारी पर और चुकाने पर पड़ सकता है, जो पहले से ही अपने पुराने कर्ज को एक्सटेंड करा चुके हैं, रिस्ट्रक्चर कराकर आगे ला चुके हैं। तो इसलिए रिजर्व बैंक ये कह रहा है कि भारत में एनपीएस कम हुए, पर वो ये भी कह रहा है कि एनपीए बढ़ने का खतरा बरकरार है क्योंकि डिफॉल्ट्स की संख्या बढ़ सकती है छोटे उद्योगों की तरफ से।
बिल्कुल। तीसरी बड़ी बात कही गई स्टैगफ्लेशन को लेकर। सर, इस पर आरबीआई ने क्या कहा? महंगाई वाली मंदी अब दिखने लगी है?
हाँ, ये बयान रिजर्व बैंक का थोड़ा महत्वपूर्ण है। अभी तक खुलकर सरकार की तरफ से, रिजर्व बैंक की तरफ से स्टैगफ्लेशन की बात नहीं कही गई थी, लेकिन आ, एफ, आ, ये जो एफएसआर की रिपोर्ट आई है, इसने बचते बचाते घुमाते फिराते ये बात कह दी है कि आ, अभी फिलहाल महंगाई का अंतर्राष्ट्रीय बाजार से आ रही कीमतों में बढ़ोतरी का कोई रिजोल्यूशन, कोई समाधान हमें नहीं दिखाई देता।
नहीं।
ऐसी परिस्थिति में भारत और रशिया यूक्रेन वार के कारण, कमोडिटीज़ की कीमतों के कारण भारत की अर्थव्यवस्था के को स्टैगफ्लेशन में फंसने का खतरा है। स्टैगफ्लेशन का मतलब है कि जहां पर अर्थव्यवस्था, आर्थिक विकास दर में गिरावट हो और महंगाई में बढ़ोतरी हो। चूंकि रिजर्व बैंक महंगाई में बढ़ोतरी के आकलन पहले ही दे चुका है, जो कि साढ़े, साढ़े छः से सात फीसदी, सात फीसदी से ऊपर के हैं, और भारत की आर्थिक विकास दर में के लक्ष्य में कटौती भी कर चुका है, तो इसलिए एक तरह से अगर दोनों आंकड़ों को एक साथ रखा जाए तो रिजर्व बैंक की ने जो एफएसआर में कहा है वो साबित होता है कि महंगाई बढ़ती जाएगी और आर्थिक विकास दर थोड़े समय के लिए गिरती जाएगी।